हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चनल अराध्या आरेस एकेडमी में दोस्तों राजस्तान पटवार भरती परिक्षाद 2019 के सैलेबस के अकोडिंग राजस्तान की जोगरोफी में अपना पहला टोपिक था जिसका नाम था राजस्तान की इस्तती एवं विस्तार यह अपना पहला टोपिक था जिसमें अपने तीन पार्ट हैं वो कम्पलीट हो चुके हैं आज दोस्तो इसमें चोथा नंबर का पार्ट है तो दोस्तो अगर आपने अभी तक अराद्यारेस अकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बुलिए अपने दोस्तों के पास में दोस्तों शेयर जरूर करें इसके तीन पार्ट है वो कंपलीट हो चुके हैं अगर उनको किसी ने नहीं देखा है तो उनको जरूर देखें चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहला प्रेस में देखो इस्तती के अनुसार जो युग में सेस अन्य से बि है तो दोस्तों वह कौन सा है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा देखो अलवर भरतपूर विकानेर गंगा नगर जैसलमेर पाली दुंगरपूर बाश्वडा तो क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रिशन का सही उत्तर तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जैसलमेर पाली ठीक है तीन नमबर का उपसन इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जैसलमेर और पाली है ये एक दूसरे से टच नहीं होते हैं बाकी के जो जिले हैं वो एक दूसरे से टच होते हैं नेक्स्ट है इसमें देखो राजस्तान क कौन सी रियासत राजपूत रियासत थी राजपूत रियासत थी तो दोस्तों देखो टोंक बरतपूर दौलपूर करोली तो कौन सी थी जो राजपूत रियासत थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है करोली ठीक है करोली जो रियासत थी वो राजपूत रियासत थी त तो चार नमबर का option इसमें right answer हो जाएगा, next question है, 103 नमबर प्रेस ने इसमें देखो, राजस्तान की कौन सी रियासत सबसे नवीनतम मानी जाती है, तो कौन सी रियासत है वो सबसे नवीनतम मानी जाती है, तो दोस्तो इसका जो right answer हो जाएगा, वो है, कौन सी रियासत है, तो इ एकसे संके गठन के दोरान किसे राजपर्मुक का पदपरदान किया गया मतश्ज संके गठन के दौरान किसे राजपर्मुक का पदपरदान किया गया तो दोस्तों चार आपके सामने हैं तो इसका right answer क्या हो जाएगा वो है उदेवान सिंग एक नंबर का option इसमें right answer हो जाएगा next question है तो दोस्तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो इसमें देखो इस चेतर में होने वाले सामपर्दाइक दंगे ठीक है एक तो कारण ये था दूसरा था मात्मा गांदी के अत्या का सडियंतर इस चेतर में रचा गया और तीसरा था अलवर बरतपुर रियास्तों की सवतंतरता कब है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नमबर का उप्शन उपरोकते सभी आगे चलते हैं नेक्स्ट किसन है वो है मानेक के लाल वर्मा ठीक है मानेक के लाल वर्मा इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नमबर का उप्शन नेक्स्ट किसन है समीत्य इसका राइट आंसर हो जाएगा राइट आ आंसर हो जाएगा नेक्स्ट किसन है एक सब्सक्राइट डाहिक है सास तक 25 जिले थे ठीक है एक नॉवंबर गुनीस सो चपन को एक इकरण के अंतिम चरण के बाद राजे में 26 जिले थे वर्तमानमी जिलों की संक्या कितनी है तेंटी से 110 नॉबर प्रेशन है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है वो दोस्तों किसे कहते हैं तो गोडावन को ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहते हैं तीन नंबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा ठीक है अंग्रेजी में ग् कांत प्रीर इस्तानों में रहना पसंद करता है नेक्सक आगे चलते हैं तो इसका जो राइट आन्सर हो जाएगा वहाई राजिस्तान का जो राजबरकश है वो कुन सा है? तो खेजडी, खेजडी वरक्सा है, यह राजस्टान का राज Raisure वरक्से है Next Question है, 113 नमबर प्रेस ने, इसमें देखो राजस्तान के सहल एंग ने, जिले कोन-कोन से हैं तो दोस्तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, वो है इसमें शिरोई पाली और नागोर ये दोस्तो राजस्तान में सेलेगन जिले हैं तीन नमर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 114 नमर प्रेसन है इसमें देखो राजस्तान का 33 वा जिला जो 2008 में बना था किस संभाग में है तो दोस्तो 2008 में कौन सा जिला बना था तो दोस्तो सब को पतावगा इसका तो कौन सा जिला बना था परताब गड़ ठीक है तो ये दोस्तो ये कौन से संभाग में है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो उधैपूर संभाग में ठीक है चार नमर का उप्श Sampag में सबसे अधिक जिले हैं तो दोस्तो इस हो जाएगा वह किस संभाग में सबसे अधिक जिले हैं تو दोस्तों जौद पूर में सबसे अधिक जिले कितनी से जिले हैं जह हैं टूद जोद्पूर, पाली, शिरोई, जालोर, बाडमेर और जैसलमेर ये जोद्पूर संभाग के अंदर गते आते हैं और उद्धैपूर के अंदर भी दोस्तों छह जिले हैं उद्धैपूर, राजसमन, ढूंगरपूर, बांसवडा, चितोड़गड़ और परताबगड़ ठीक है 116 नबर प्रेसन है, इसमें देखो राजस्तान, सुरी, सवीदान सबा में राजस्तान से जो सदस्य बेजे गए थे, उन में से कौन सा सामिल नहीं था सवीदान सबा में राजस्तान से जो सदस्य बेजे गए थे, उन में से कौन सा इसमें सामिल नहीं था तो दोस्तो चार अप्शन आपके सामने हैं, हीरालाल, सास्त्री, मानिक किलाल वर्मा, जेनारेन व्यास, टीकाराम, पालीवाल तो दोस्तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, वो है टीकाराम पालीवाल, ठीक है, चार नबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है, इसमें देगो, किस जिले से सतर डिग्री देशानतर रेखा गुजरती है, किस जिले से सतर डिग्री देशानतर रेखा गुजरती है, वह है, तो वह कौन सा जिला है, तो वह है दोस्तो इसमें जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर से सतर डिग्री देशानतर गुजरती है नेक्स्ट ए एक सो अठारा नमबर प्रेस ने इसमें देखो राज्य का राज्य पक्सी एवं राज्य पसु का सही सुमेलित समुहे कौन सा है राजस्तान का राज्य पक्सी एवं राज्य पक्सु का सही सुमेलित समुहे कौन सा है तो राज्य पक्सी कौन सा है तो राजेय पक्षी की वागर अपन बात करें तो दोस्तो मौर मत कर देना इसमें तो इसका उजय का गोडावन ठीक है और राजे सितंबर 2004 की बात है इसमें दोस्तो एक इस दिन एक अधिसूतना जारी की गई थी रेगिस्तान के जहाज उंट को पसुदन स्रेडी में राज्किय पसू का दर्जा दिया गया था जबकि चिंकारा वन्य जीव स्रेडी में राज्किय पसू रहेगा ठीक है वन्य जीव स्रेडी के अंदर गत तो कौन सा राज्य पसू रहेगा वह है सिंकारा और पसुदन स्रेणी के अगर बात करें तो उंट ठीक है ये इस चीज को याद रखना चार नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर गुन्जीस नमबर प्रेशन है राजस्तान राजे का पूरवे पस्यम वे उत्तर दक्षिनी देशांतरिये तथा अकसांसिये विस्तार है तो दोस्तो पूरव पस्यम और उत्तर दक्षिन का देशांतरिये विस्तार अपने को बताना है तो दोस्तो सब को बताऊगा आठ करी 9 मिनिट तक ठीक है यह दोस्तों इसका जो देशांतरिये और अक्सांसिये अंतराल तो दो कौन से जिले का है तो बीलवाडा जिले का है कौन से जिले का बीलवाडा जिले का है दोस्तों उत्तर से दक्षिन विस्तार नेक्स्ट है 121 नमर प्रेस नहीं इसमें देखो राजस्तान राज्य की सरवादिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ है तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मद्दे पर्देश के साथ में कितनी 1600 किलो मिटर नेक्स्ट कुशन है 122 नमर प्रेस नहीं इसमें देखो इन में से राजस्तान के किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है इन में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं मिलती है तो दोस्तो चार उप्सन है बाड मेर, बीकानेर, गंगानगर, हनुमान गड़ तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो हनुमान गड़ ठीक है चाल नमर का option इसमें right answer next है 123 नमर प्रेसन है इसमें देखो राजस्तान के नव गठी ते 33 वे जिले परताब गड़ का गठन किनकिन जिलो के छेतरों को मिला कर किया गया तो दोस्तो किनकिन जिलो के छेतरों से मिला कर किया गया था तो इसका right answer हो जाएगा डूंगरपुर, चितोडगड, उधैपुर और बास्वड़ा इन चार जिलो के छेतरों को मिला कर दोस्तो परताब गड़ का गठन किया गया था एक नमर का option इसमे right answer हो जाएगा देखो पर गड़ के सोटी सादडी अर्नोध और परताब गड़ तथा बांस्वाड़ा से पीपल खूट को मिला कर बनाया गया था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नमबर का उप्शन नेक्स्ट है 124 नमबर प्रेशन है इसमें देखो अरावली प्रवत माला की सुदूर दक्ष जहां से प्रारंब होती है वह है तो दोस्तो कहां से प्रारंब होती है यह दक्षन जड़ अरावली की तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो कहां से तो यह पालनपूर से पालनपूर कहां पर पड़ता है गुजरात में और अगर दोस्तो पालनपूर में पूछ ले तो कहां पर खेड बर्मा से, ठीक है, next, 125 नबर प्रइसने, आबु परवत खंड निर्मित है, तो दोस्तों आबु परवत खंड है ये ग्रे नाइट से निर्मित है किसे नीरमित है ग्रे नाइट से नेक्स्ट 126 नमबर प्रेशन है इसमें देखो रगुनात गट शिकर ठीक है शिकर में दोस्तो जो चोटी है परवत चोटी है वो रगुनात गट है बहराच है ये अलवर के अंदर है बबाई है ये जुनुनू के अंदर है ठीक है तो ये परवत चोटी है रावली के किस चेतर में इस्तित है तो किस चेतर में इस्तित है तो ये दोस्तो उतरी है रावली के अंदर इस्तित है एक नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है इसमें देखो उपरमाल नामक पठारी परदेश में कौन सा जिला सामिल नहीं था उपरमाल नामक पठारी परदेश में कौन सा जिला सामिल नहीं था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है कौन सा कौन सा जिला सामिल नहीं है तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा, देखो उपर माल पठार है वो बिजोलिया से बैंश्रोडगर के 6 तक आता है, ठीक है, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, वो है दोस्तो, स्री बिजोलिया, नहीं, इसके अंतर, कोटा आएगा, right answer इसका, ठीक है, उपर माल नामक पठारी पर्देश के अंतर कौन सा जिला सामिल नहीं है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वह न हुटा टिंग है एक नमब्र का ओप्शन इसमें प्राइट आइप आंसर हो जाएगा कोटा नहीं आएगा इसमें मेसा का पठार इस्तित है तो दोस्तों मेसा का जो पठार है ये कहां पर इस्तित है तो ये दोस्तों चितोडगड में इस्तित है मेसा का पठार और चितोडगड का किला है वो इसी मेसे के मेसा के पठार पर निर्मित है 130 नमबर प्रेसने इसमें देखो रुक्स छेतर के नाम से जाना जाता है तो दोस्तों रुक्स छेतर के नाम से कौन-कौन से जिले जाने जाते हैं चार उप्षन आपके सामने हैं जल्दी से देख लो इन प्रिसनों का उतर क्या होगा इस प्रसन का उतर क्या होगा तो दोस्तों रुक्स छेतर के नाम से अलवर बरतपुर और दौलपुर के नाम से जाना जाता है ठीक है अलवर बरतपुर और दौलपुर को जाना जाता है रुक्स छेतर के नाम से एक नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 131 नमबर प्रेशने राजस्तान का राजे पक्सी है तो राजस्तान का जो राजे पक्सी है वो कौन सा है तो इसमें देखो राजे पक्सी के अगर बात करें अपन तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखो क्रायोटीस नाइगरेश शिप्स ठीक है ये इसका दोस्तो इसका जो नाम है ठीक है ये गोडावन का जो वानस्पतिक नाम है इसका ठीक है इसे इंडियन बस्टरड भी कहते हैं तो इसका राइट अंसर हो जाएगा एक नमबर का उप्सन नेक्स्ट है एक सो बतीस नमबर प्रेशन है इसमें देखो राजस्तान के पस्मी मरुस्तलिय भाग की चट्टाने किस बूगर्बी काल की है तो किस बूगर्बी काल की है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा वो है जोरासिक एवम इयोसीन यूग की चार नमबर का उप्सन इसमें राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है एक सो बतीस नमबर प्रेशने इसमें देखो राजस्तान के किस चेतर में विंदे पठार का विस्तार है राजस्तान के किस छेतर में विंदे पठार का विस्तार है तो दोस्तो डक्षनी पूरुए जो छेतर में विंदे पठार का विस्तार है चार नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 134 नमबर प्रेस ने उदैपुर से जैसमंद जील तक विस्तरित पठारी बुबाग कहलाता है उदैपुर से जैसमंद जील तक विस्तरित पठारी बुबाग कहलाता है तो क्या कहलाता है ये तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है कुंसा लसाडिया का पठार कहलाता है दो नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है 135 नमबर प्रेसन है राजस्तान के किस जिले में रन का बाहूले है तो दोस्तो जसलमेर जिले में रन का बाहूले है एक नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है 136 नमर उत्पत्ती की दरश्टी से अरावली परवत माला किस परकार की है उत्पत्ती की दरश्टी से अरावली परवत माला किस परकार की है तो ये दोस्तों किस परकार की है वलित पर्वत मालाओं में से एक है अरावली पर्वत माला ठीक है इसकी आयू है 650 मिलियन वर्स के लगबग है इसकी आयू ठीक है इसमें रावली प्रवत स्रंकला है जिसको जल विबाजक रेखा के नाम से भी जाना जाता है ठीक है नेक्स्ट कुशन है 140 इसमें देखो पस्मी छेतर में इस्तित कौन से जिले को रेगिस्तानी जिला गोसित नहीं किया गया पस्मी जिले में इस्तिते या पस्मी छेतर में इस्तिते कौन से जिले को रेगिस्तानी जिला गोसित नहीं किया गया तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है कौन सा जिला तो वो है शिरोई ठीक है चार नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 141 नमबर प्रेसने राजस्तान की सर्वोच्य प्रवच्चोटी है तो राजस्तान की सर्वोच्य प्रवच्चोटी है वो कौन सी है तो दोस्तों जो सर्वोच्य प्रवच्चोटी है वो कौन सी है सी कर ठीक है सब को बतावागा ये तो एक 151 नमबर प्रेश ने इसमें देखो हमारे देश का सबसे गरम हम सुस्क परदेशzeit है हमारे देश का सबसे गरम एंवम सुस्क परदेश कौन सा है तो दोस्तो एक ही है जिसके नाम के पीछे इस्तान लगता है वो है राजस्तान ठीक है तो दोस्तो एक नंबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 142 नंबर प्रेस ने कर्नल जैम्स्टोट ने हिंदू ओलंपस किसे कहा है तो किसे कहा है हिंदू ओलंपस तो दोस्तो इसने कहा है गुरु सि Brah को ठीक है गुरु सिकर यानि की माउंट अबू को का है ठीक है हिंदू ओलमपस किसको का है माउंट अबू को तीन नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है 143 नमबर प्रेशने रावली प्रवत स्रंकला को बीच में से विबाजित करने वाली नदी प्रनाली है तो वो कौन सी है तो दोस्तों सब को बताओगा कि वो नदी कौन सी है अरावली परवत स्रंकलाग को बीच में से विबाजित करने वाली जो नदी है वो है दोस्तों कौनशी लूनी वेबनास नदी तीन नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है 144 नमर प्रेसन है नीमन में से बोराट के पठार में इस्तित परवत चोटी है जरगा ठीक है एक नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा 146 नमर प्रेसन है इसमें देखो मरुस्तली परदेश में रेतीले टीलों के इसतरी करन में किस व्रक्स परजाती का रोपन सरवादिक हुआ है मरुस्तलिय परदेश में रेतीले टीलों के इस तरीकरण में किस व्रक्स परजाती का रोपन सरवादिक हुआ है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो दोस्तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो है कुंसा देखो चार उप्षन आपके सामने है आडू, कुम्टा, खेजडी, रोईडा तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो कुंसा तो कुम्टा ठीक है दो नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर नेक्स्ट है 147 नमबर प्रेशन है इसमें देखो प इसमें देखो राजस्तान के किन जिलों में रन्ब का बहुले है तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जसलमेर जोदफुर में रन्ब का बहुले है ठीक है एक नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है 149 नमबर प्रेशन में इसमे काठल का मैदान भी कहते है उसको वो है दोस्तो परताब उठी ठीक है दो नंमर का option इसमें राइट answer 150 नमर प्रेस ने सरवादिक व्रत बूमी का चेतर फल किस जिले में है तो सरवादिक व्रत बूमी का जो चेतर फल है वो किस जिले में है तो राजस्तान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है तो वो है जैसलमेर तो जैसलमेर का जो छेतर है वो सरवादी के वर्थ भूमी जिले के अंतर गताता है इसका जो पुल छेतर फिल है वो है 38,401 किलोमेटर ठीक है और सागर मलगोपा भी यही के थे इनको जेल में जिन्दा जला दिया गया था जोरावर सिंग के टाइम में आपको पताओगा ठीक है और पिले पत्रों का सहर कौनसा है जैसलमेर ठीक है और पदमीनी पदमीनी कहा की ती तो दोस्तों वो स्रिलंका की नहीं थी तो अगर परसन में पूछा जाए कि राजस्तानी साहित है और जैनमुनिय के नुसार पदमिनी कहां की है तो वो है जसलमेर की ठीक है अगर वैसे अगर नहीं पूछे ऐसा तो आपने को कहां की बताना है सिरिलंका की सिहल दीप की राजकुमारी है तो दोस्तों ये हो गया आज कंप्लीट हो गया है और कल अपना बोतीक विबाग का जो दूसरा चेप्ट राएगा वो कल आएगा तो दोस्तों अगर आपने अभी भी अरद्यारेस अकेडमी की चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए में जै हिंद जै भारत